हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सैकत और आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ SBL HOMEOPATHY कंपनी का WIPECLEAR ACNE LOTION। ये WIPECLEAR ACNE LOTION acne या पिंपल्स को ठीक करने के लिए दिया जाते हैं और उसके साथ साथ ये फेस को क्लीन करते हैं और स्किन को सुंदर स्मूथ बनाते हैं। एक ही दवाई में आप अपना स्किन को स्मूथ भी कर सकते हैं और साथ साथ एक्नी को भी, पिंपल्स को भी भगा सकते हैं। ये जो लोशन है इसको एक्नी लोशन भी बोलता है। WIPECLEAR ACNE LOTION is an excellent antiseptic and clear acne, pimples, boils, blackheads. यानी ये एंटीसेप्टिक का काम करते हैं और साथ साथ में पिंपल्स को तो ठीक करते ही हैं, उसका साथ साथ स्किन को भी स्मूथ करते हैं। एक साथ में ये दोनों काम करते हैं। इसका जो इंडिकेशन है एक्नी के लिए, पिंपल्स के लिए देता है, पैपुल्स का होता है, पास्टुल होता है, यानी फेस में कोई भी बॉयल हो, फोड़ा हो, पिंपल्स हो और स्किन, स्किन रैशेस हो, फेस के किसी भी स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए, एक्नी रिलेटेड, बॉयल रिलेटेड, फोड़ा या फुंसी रिलेटेड प्रॉब्लम में यह काम आएगा। इसका एमआरपी जो है सेवेंटी रुपीज़ और इसको इंडिकेशन किस तरह से लगाना है, apply twice a day using a clean cotton swab after washing. पहले आपको अपना फेस को मुंह से, मुंह को पानी से अच्छी तरह से धो लेना है, फिर आपको इस कॉटन में इस लिक्विड को कहीं ड्रॉप लेना है, एक तो कॉटन में उसको भिगा के आपका उस कॉटन को अपना फेस में रब करना है। इसको डायरेक्ट लगाना नहीं है, एक तो कॉटन में भिगा के आपको उस कॉटन से अपना मुंह को साफ करना है। अब इसका जो इंडिकेशन, इसमें ज़्यादातर जो जो दवा मिला के बना हुआ है, इसका जो इंडी कॉम्पोजिशन है बारबारिस एक्विफोलियम है mother tincture 25 percent. Berberis aquifolium mother tincture ये एक सुपर होम्योपैथी मेडिसिन है पिंपल्स या एक्नी के लिए। ये बारबारिस मदर टिंचर डायरेक्ट अलग से खाने के लिए भी दिया जाता है। इसको दोनों तरफ से, यानी खाना ऊपर से लगाना और अंदर से खाने के लिए इंटरनल और एक्सटर्नल यूज भी होता है। नेक्स्ट मेडिसिन उसमें है लीडम पालस्टर, वो भी मदर टिंचर में है 25 परसेंट। ये लीडम जो मदर टिंचर है वो स्किन में रैश, कोई अगर इन्फेक्शन हुआ, इंसेक्ट बाइट हुआ तो ये लीडम इसमें इस्तेमाल होते हैं। और नेक्स्ट जो मेडिसिन है बेलिस पेरेनिस। बेलिस पेरेनिस स्किन में अगर कोई रैश हुआ या एक्नी ठीक होने का बाद उसमें रेड स्पॉट रहना, दर्द होना, इसमें बेलिस पेरेनिस दिया जाता है। शरीर के अंदर में अगर हार्डनेस रहता है, कोई इंटरनल इंजरी हो तो बेलिस पेरेनिस उसमें दिया जाता है। तो ये जो खास मेडिसिन से बना हुआ है एसबीएल का WIPECLEAR ACNE LOTION, ये खाने का लिए नहीं है, ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, ये लगाने के लिए है। ज़्यादातर होम्योपैथी दवाई खाने में दिया जाता है, लेकिन ये इस तरह से बनाया गया है कि ये आपको एक्सटर्नल आपको यूज़ करना है, यानी इसको स्किन पे अप्लाई करना है। आपको कैसे अप्लाई करना है, पहले अपना मुंह को पानी से अच्छी तरह से धो लेना होगा। इसका बाद आप इस लोशन को थोड़ा सा कॉटन में डाल के उस कॉटन को आप अपना स्किन में रब करें और कुछ देर बाद उस तरह से कुछ देर छोड़ दे। आपको उसको अलग से धोने का या वॉश करने की ज़रूरत नहीं, वो बहुत ही स्किन में वो अपने आप एब्जॉर्ब हो जाएंगे। और लेकिन आप चाहे तो बाद में मुंह भी धो सकते हैं। ये कोई स्टिकी या ऑयली नहीं है, ये एकदम वाटरी है, पानी की तरह आप मुंह में लगाएंगे तो ये स्किन में मिल जाएंगे। आपको कोई भी चिड़चिड़ा मतलब स्टिकीनेस आपको महसूस नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, SBL HOMEOPATHY तो बारे में आप लोग जानते हैं, ये तो बहुत ही अच्छी कंपनी है। उसका जो ये प्रोडक्ट है WIPECLEAR, आप इसे यूज़ करके देख सकते हैं। और इसके बारे में कुछ अगर सवाल है तो मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं कोशिश करूंगा आप लोग का सवाल का जवाब देने के लिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।